तो जी जे रम जी की गूद मॉर्लिंग नमस्कार कैसे हैं आप सब और आज कई दिनों के बाद में मैंने वीडियो चुरू किया हैं काफी कॉमेंट्स ब्या रहे थे कि जिदी आप तो चुपल जुत्तों में इतने बीजी हो गए कि वीडियो इनके मड़ाते तो पता है क्या ह हुआ है सो आज मैं डिटेल में सारी चीज बताते हूं आपको अपनिंग हुई थी अपनी 21st को मतलब थर्सडे को कल थर्सडे था तो एक अफ़ते के बीच में हम लोग दो या तीन दिन तो हमारे ट्रैवल में निकले क्यों करके फिर कुछ सामान लेकर आना था वो लेकि आ पड़ा और जो सामा लेने जाते हैं न वीडियो नहीं याद रहता यार भाग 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 बस तो यहां से मेंदरगड चागे गए थे हम लोग तो सामा लेके आए दुकान का और और तिर दुकान दुबारा से चालूं की यहां पर बच्चों को छोड़के गए तो वो तीनों आए ना तब बच्चों को घर पे जोड़के हम दोनों गए थे सामान लेने फिर रूटीन शुरू हुई दो दिन शोप में निकले अब जाके मैंने सोचा व्लोग रेगुलर करेंगे जुखाम हो गई थी मेन बात यह था तब्यत खराब होगी बीच में तो करने के साथ साथ मोटर चल रही है तब्यत खराब होने की साथ साथ ना वीडियो इतना पूसीबल नहीं हो पाता अ अब मैंने सोच ओड़ा सा व्लोग करूंगी कि आप थोड़ा सा लाइफ स्टैबल हो रही है सिस्वा है फिर से जाना है दो तिन दिन में जाएंगे लेकिन अब की बार सर्मा जी सायद दग अकेले ले आएंगे मुझे साथ जाने की ज़रूत नहीं है नीरू को बेजने की सोच रही हूं नीरू है ना उसको चोईस बहुत अच्छी है वो डिजाइन बहुत अच्छे पसंद काता है एक मेरी मम्मी की चोईस बहुत अच्छी है लेकिन मम्मी को या सर्दी मेना रोज रोज परेशान करना पतानी क्यों अच्छा नहीं लग रहा है अर्जुन की चोईस अच्छी है लेकिन उसका काम वो अपना काम करेगा कितने दिन तक हम लोगों की तीछे बूमनेगा काफी परेशानिया है देर धीरे बताओंगे आप लोगो अगे देखें हाथ से नाखुन तोड़ रहे हैं आज इन्होंने यहीं पर लगा रखिये अपने दुगाल एक लगाते है आप एको टेबल अभी कुछ ऐसा ही है माहूल अब इसको टेबल को बाहर निकालेंगे दोनों लगके एक कार्टून का वाडी को देने है जो दिये न तो जी मैंने यह वाला जो वीडियो है ना कि गुरुवार को शुरू किया था राज मंगलवार हो गया आज मैं इसको एडिट करेंगे बीच की छोटी मोटी इतनी भी क्लिप्स ही ना वो इसमें डालके और फिर मैं सोचा चलो आज यह व्लोग पोस्ट करते हैं यहीं शोप पता है क्या होता है ट्रैफिक की आवाज आती है इसकारण से ना वीडियो एडिट नहीं हो पाते नहीं तो मैं कर लेती और अभी यह मेरा तीसरी बार सुप का सामानाया है और अब जब यह आया था तो शुबह आया था लेगे शुबह टाइम नहीं था अज अमावस वाले आया थी एक बार यह सामान के लिए फिर उसके बाद आने के बाद में सामान वगरा निकाला और हम लोग कर रहे थे इसको काउंट कर रहे थे क्योंकि पता है जो सामान लेके थे जो रशीद वगरा थी ना उसमें 2000 रुपा का अंतर आ रहा था हम लोगों के लिए लग लग बैठ करने ही मतलब खड़े हो किया पर पहले सामान को मिलाने लगे कि क्या सामान आया क्या नहीं आया और कहां पर क्या गड़बर हुई जिसने के 2000 का अंतर आया तो बाद में पता चला है कुछ सामान ऐसा था जिसकी रसीद ही नहीं ली गई गिर गई बीच में तो उसके का गलतियां नहीं हुई थी अभी लग रहा था जैसे ये जो सामान आया ना इसके पहले वाले दिन जब ट्रांस्पोर्ट लगा दिया था सामान तो लेकिन पहले वाले दिन जब घर पे पहुंचे थे ना तब लग रहा था कि हाँ वो हो गई है पैसे का गड़बर तो ओ रही यह सारे चीज़े शूच रहे थे लगिन सारा सब कुछ मैच किया तब पता चला कि यार यह सामन रसी देना जिस सामन के उसके अलावा एक्स्ट्रा भी है तो एक्स्ट्रा है इसका मतला यह बागी जो दो हजार अलग है ना उसी का है तो मन में एक खुशी होई कि नहीं अभी तक वो गलती नहीं है भगवान का शिरवाद है और मैं आप लोगों को बताऊं तो अब जो है ना जब मेरा वीडियो आ रहा है जिस दिन अब तक हमारी जो शोप का स्टोक है ना वो हमने फुल कर लिया है अच्छा खासा मत नहीं थी कि कौन सा आइटम चलता है कौन सा नहीं चलता किसकी डिमांड जादा है तो वो पिछले अब 21st को यह ओपनिंग होई थी और आज तीन ताइफ होगे तीन डिसंबर तो दस बारा दिन होगे बस उतनी नोलेज तो होगे क्या चीज जादा चाहिए कौन सी चीज नह है प्रोडेक्ट जो ना चलता हो बगवान की देह से सारे प्रोडेक्ट यूजफूल है अभी जो किस्टमर है उनको पसंदार है और आशा करूंगी कि आगे रहा मैं आप लोगों सा भी बगवान ऐसे ही आशिरवाद अपना देता रहे और एक चीज जो और कहूंगी हां कि कोशिश करूंगी कि मैं रेगुले फ़लोग बना पाऊं यहां ना मेरे को बहुत सारे हैं लोग टाहिए जिदी आप पागल बनाती हो लेकिन नहीं यार मैं तब्यूत हो गई थी ओपर से नहीं की भी तब्यूत खराब हो गई ती नहीं भी बीमार रहें और बस में आपनी तो मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, काइम मैनेजमेंट नहीं हो पारा, बहुत हालब खराब हो जाती है, सुबह सुबह भागम भार, फिर पूरा दिन मेरा शोप पर निकलता है, उपर से सीजन चल रहा है, जैसे अभी शादी वगएरा का, तो वो पूरे दिन पिर छूटी जाती है, कुछ बच्चे विमार हो रखे हैं, देखते हैं, अब कल से मैंने मन में एक संकल्प लिया है, कि मैं सुबह जल्दी उट के अपना ब्लोग शुरू किया करूँगी, और रात को उसको एडिट करके घर से अपलोड कर दिया करूँगी, क्योंकि शोप पर वाइफाई नहीं रहता, ठीक है, और बस आप सभी की दुआओं में इतना सर है, कि अपना नया काम बहुत अच्छा चल रहा है, और आने वाले समय में डिटेल में वीडियो जमें आप लोगों की साथ में शेयर करूँगी, सारे, जिसमें आपको पता चलेगा कि किस तर कि कि अब कि करूँ अपकोड की तर चतले में यहें, यू कि कया बहुत, खिक अच्छा ऐस में यहीं इतना सर थकिता रहा है अढर है य्कोड़ों कि की दुट खबले बहा भामा कर कि अमें, यूरता रह how할 में आपकोड़ों को णूरता तर